कलर्स के टॉप शो उडारिया में आने वाला है एक बार फिर से लीप लीप के बाद कास में दिखेंगे काफी सारी चेंज़स दोस्तों खबरों की मानों तो उडारिया में बहुत जल्द आने वाला है एक लीप जिसके बाद ईशा मालविया शो से कह सकती है अलविदा जी हां ईशा ने जेनरेशन लीप के बाद फिर से शो को रिजॉइन किया था शो को स्पाइस अब करने के लिए लीप के बाद ईशा एक नहीं बलकि दो कैरेक्टर्स निभा रही है एक जैस्मिन का और एक जैस्मिन की बेटी हरलीन का और दोनों कैरेक्टर्स और उनके कॉंट्रास्टिंग परस्नालिटीज व्यूवर्स को काफी ज्यादा पसंद आ रहा है लेकिन आप कहा ये जा रहा है कि लीप के बाद ईशा शो को कह सकती है अलविदा जिसका मतलब ये हुआ कि जैस्मिन और हरलीन के किरदार शो में नजर नहीं आएंगे और एक बार फिर शो एकम और नहमत पर फोकस करेगा वेल आपको क्या लगता है क्या ईशा का शो से एक्जिट लेना सही होगा अपने व्यूस कॉमेंट्स के तुरू हमें बताईए और शो से रिलेटेड और भी अपडेट्स के लिए Glitz Vision USA को सब्सक्राइब करना ना भूले ही इस आरशन वजलानी थे अलीशा पन्वर और यह ओचिस ऑस अन लिए ज एल जिए जिस वेजिछ्वेशन एल जो एलूस